हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल क्रिकेट पे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे Highcourt LDC भर्ती 2020 की। आप सबको पता होगा कि इस भर्ती पहले मार्च 2020 में आई थी, लेकिन जब कोरोना की वजह से लॉकडाउन मतलब लग गया था तो इसके इस भर्ती को थोड़ा पोस्टपोन कर दिया गया था और अब ये भर्ती है वो फिर से स्टार्ट हो चुकी है। इसका notification पहले वाला ही है, उसको हम फिर से डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंतर्गत। इस वीडियो में हम Highcourt LDC भर्ती से रिलेटेड जैसे क्वालिफिकेशन है वो क्या चाहिए कि आप फार्म अप्लाई कर सकें, इसका एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा और इसका syllabus क्या रहेगा, क्योंकि दोस्तों syllabus में परिवर्तन आया है। लास्ट ईयर जो एग्ज़ाम हुई थी लास्ट टाइम उससे और इस बार की एलडीसी भर्ती 2020 में syllabus में चेंज किया हुआ है और इसकी फॉर्म फीस है वो क्या है, चयन में वरीयता हमको किस प्रकार देनी है और सबसे मेन बात है कि इसमें आपकी सैलरी या payment क्या रहने वाला है। इस सब बातों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे, तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको आगे आने वाले वीडियो का notification सबसे पहले प्राप्त हो। तो दोस्तों आप शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो ये देखिए दोस्तों, मैं आपको पहले बता दूं, मैं ये सब चीज़ें वो Highcourt, Rajasthan Highcourt Jodhpur की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उससे ले रहा हूँ ये सब पीडीएफ फाइल। अगर आपको खुद को चेक करना है तो आप खुद भी चेक कर सकते हैं। राजस्थान Highcourt की ऑफिशियल वेबसाइट से ये सब पीडीएफ फाइल आपको वहाँ मिल जाएंगी। अगर आपको नहीं देखनी आती हैं वहाँ पे तो आप मुझको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें, मैं आपको वहाँ पे पीडीएफ फाइल है वो सेंड कर दूंगा। तो आप दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले तो ये देखिए आपके सामने नोटिस है, ये 25 मार्च 2020 का है कि रेफरेंस वो एडवर्टाइजमेंट, ये आपको नंबर दिख रहा होगा कि इसको मतलब पोस्टपोन किया गया था उस टाइम तीस तीन से सत्ताईस चार तक इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म वो मतलब शुरू किए होने थे, लेकिन कोरोना की वजह से पोस्टपोन कर दिया गया था। ये बात तो होगी दोस्तों उस चीज़ की। अब बात करते हैं आगे कि वर्तमान समय में जो मतलब है कि फार्म हमको कितनी तारीख के बीच, कितनी तारीख के बीच हमको अप्लाई करने हैं। ये दोस्तों पैटर्न है कि किस प्रकार आपको फॉर्म है वो अप्लाई करना है, ये यहाँ पे देख सकते हैं। वरना आप खुद घर पे चाहे मतलब भरना है आपको फॉर्म अपने मोबाइल या लैपटॉप से, तो आप ये देख सकते हैं किस प्रकार आपको फॉर्म वो अप्लाई करना है। और अगर आप ई मित्र से फॉर्म भरने जा रहे हैं तो आपको देखने की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, ई मित्र वाला अपने आप फॉर्म को अप्लाई कर देगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि इसके फॉर्म की डेट क्या है। तो ये देखिए, ये पीडीएफ फाइल में आपको दिख रहा होगा कि ये डेट है 18 सितंबर 2020 को डेट आई थी और इसमें continue in continue to notice date 25 March 2020 for requirement to the post of junior judicial assistant for Rajasthan High Court और junior assistant for R S L S A and D L S S A. तो दोस्तों इसमें clerk ग्रेड सेकंड की ये भर्ती है और इसमें है कि ये देखिए ऑनलाइन आवेदन करने की समय सीमा हो 1 अक्टूबर 2020 से दोपहर 1 से दिनांक 1 नवंबर 2020 रविवार को साय 5 बजे तक आप इसके फॉर्म में वो भर सकते हैं। इसके अलावा ऑनलाइन परीक्षा शुल्क जमा करने की समय तिथि है दोस्तों वो है 1 अक्टूबर 2020 गुरुवार से दो नवंबर 2020 तक रात्रि 12 बजे तक आप इसकी ऑनलाइन परीक्षा शुल्क है वो जमा कर सकते हैं। तो ये बात तो हो गई फॉर्म भरने की, लास्ट डेट की और शुरू होने की। अब बात करते हैं दोस्तों बाकी जो सब चीज़ रह गई हैं वो सब notification के अंदर दिया गया है। अब बात करते हैं notification की सबसे पहले। तो ये देखिए दोस्तों notification, इसमें ये देखिए दोस्तों आपके सामने मैं जूम करता हूँ। ये है सबसे पहले देखो भर्ती है राजस्थान उच्च न्यायालय में कनिष्ठ न्यायिक सहायक है, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट, और राजस्थान राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण एवं जिला विधिक सेवा प्राधिकरण में कनिष्ठ सहायक जूनियर असिस्टेंट तथा राजस्थान राज्य न्यायिक अकादमी व राजस्थान के जिला न्यायालयों में लिपिक ग्रेड द्वितीय के रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा 2020। तो दोस्तों ये सब चीज़ें हैं। अब इसमें देखो सबसे पहले ही payment की बात की गई है पहले कॉलम में ही। तो ये देखिए आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, ये रहा दो वर्ष की परिवीक्षा में आपको चौदह हज़ार छः सौ रुपये प्रतिमाह मिलेंगे दोस्तों, और ये फिक्स payment है। उसके बाद जैसे ही आपका मतलब ये दो साल है परिवीक्षा काल है वो पूरा हो जाएगा तो आपको लेवल पाँच पे मैट्रिक्स लेवल फाइव के अनुसार पे स्केल बीस हज़ार आठ सौ से पैंसठ हज़ार नौ सौ रुपये तक देय होगा। तो दोस्तों इसमें यह है कि दो साल जैसे ही आपकी मतलब पूरी होंगी तो आपको दो साल के बाद जो पहले महीने की सैलरी मिलेगी उसमें आपकी बेसिक है इनकम होगी बीस हज़ार आठ सौ। उसके ऊपर आपको अन्य जो भत्ते मिलेंगे जैसे महंगाई भत्ता मिलता है, हाउस रेंट मिलता है, ये सब चीज़ें बीस हज़ार आठ सौ पर दी जाएंगी। तो बीस हज़ार आठ सौ आपकी बेसिक से और लेवल पाँच के अनुसार देय होगी। दोस्तों इस वीडियो में ये है कि बीस हज़ार आठ सौ आपकी दो साल के बाद मिलेंगे, लेकिन जैसे ही आपकी ज्वाइनिंग होगी तो प्रवीक्षा काल में चौदह हज़ार छः सौ रुपये आपको प्रतिमाह परिश्रमिक के रूप पे दिए जाएंगे। ये बात तो होगी दोस्तों payment की। और payment पे आपको और कि ये भत्ते किस प्रकार मतलब मिलते हैं ये सब वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर दें, मैं इस पर वीडियो अलग से लेकर आऊँगा। लेकिन इसमें इतनी है आपको जानने की बात है कि चौदह हज़ार छः सौ रुपये तो आपको प्रवीक्षा काल में मिलेंगे और उसके बाद आपको लेवल पाँच के अनुसार बीस हज़ार आठ सौ रुपये स्थायीकरण मतलब मिलेगा। फिर दोस्तों ये आगे काम की बात नहीं है हमें, अब है रिक्तियों की संख्या एवं आरक्षण, ये सब चीज़ें यहाँ पे हैं। अनुसूचित क्षेत्र, गैर अनुसूचित क्षेत्र, इस बारे में इसमें बात की गई है कि कमी या बढ़ोतरी है वो की जा सकती है। और इसमें दोस्तों आपको सबसे अंत में आपको देखने को मिलेगा कि जैसे कास्ट वाइज रिजर्वेशन के अनुसार कितनी सीटें हैं, ई डब्ल्यू एस में कितनी है, एस सी में कितनी है, एम बी सी में कितनी है, ओ बी सी में कितनी है, सब विवरण इस वीडियो में दिया गया है। notification के अंदर आपको आपकी सब क्वेरी का जवाब इस वीडियो में मिल जाएगा। फिर भी अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका जवाब आपको यथाशीघ्र देने की कोशिश करूँगा। ये देखिए दोस्तों, ये अनुसूचित क्षेत्र के संबंध में और विधवा वर्ग सब दिव्यांगजन सब के बारे में इसमें बताया गया है। उत्कृष्ट खिलाड़ियों के संदर्भ में ये आप देख सकते हैं प्यूज करके वीडियो को। उसके बाद दोस्तों हम मतलब सबसे पहले अब हमारे इम्पोर्टेंट नोट हैं या महत्वपूर्ण नोट हम कहें तो सबसे पहले काम की बात यह है कि चयन हेतु सफल अभ्यर्थियों की, ये देखिए दोस्तों यहाँ से आपको दिख रहा होगा, चयन हेतु सफल अभ्यर्थियों की मेरिट लिस्ट उनके द्वारा लिखित परीक्षा और कंप्यूटर परीक्षा, जिसमें गति एवं दक्षता परीक्षा में अर्जित कुल प्राप्तांकों के आधार पर संस्था अनुसार निम्न वरीयता क्रम में तैयार की जाएगी। मतलब जिसके ज़्यादा नंबर होंगे उसी आधार पर उसको वरीयता मिलेगी। दोस्तों, जैसे प्रथम वरीयता वो राजस्थान उच्च न्यायालय मिलेगी, दूसरी वरीयता वो राजस्थान राज्य न्यायिक अकादमी होगी और तीसरी वरीयता राजस्थान राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण और दोस्तों चौथी या चतुर्थ वरीयता वो जिला न्यायालय, पंचम वरीयता है वो जिला विधिक सेवा प्राधिकरण, तालुका विधिक सेवा समितियों एवं स्थायी लोक अदालतों सहित। तो ये बात है दोस्तों, पाँच वरीयता मिलेंगी आपको, जैसे मतलब जितने ज़्यादा नंबर होंगे उतनी आपको मतलब प्रथम वरीयता मिलेगी, फिर दूसरी, फिर तीसरी, फिर चतुर्थ, फिर पंचम, इस प्रकार आपको मतलब वरीयता दी जाएगी। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों, अभ्यर्थियों को आवेदन करते समय जिला न्याय क्षेत्रों, जिलों के नाम में से किन्हीं पाँच जिला न्याय क्षेत्रों का मतलब प्राथमिक अनुसार चयन करना है। मतलब आपको जिलों के नाम देने हैं, आप जिस भी जिले से हैं तो आप जिस जिले में ज्वाइनिंग लेना चाहते हैं उनके पाँच जिला क्षेत्र आपको देने हैं फॉर्म में। फिर बात की गई है दोस्तों, मतलब नॉन टीएसपी एरिया के जो आवेदक हैं वो जिलों का चयन करते समय टीएसपी एरिया के जिलों का चयन है वो नहीं कर सकेंगे। इसके अलावा आप अगर कुछ और मतलब देखना चाहते हैं तो वीडियो पॉज करके आप पढ़ सकते हैं। मैं चलता हूँ अगली इम्पोर्टेंट जो चीज़ है उसमें। तो दोस्तों इसमें देखो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता मिनिमम एकेडमिक क्वालिफिकेशन है आपकी must be a graduate of any university established by law in India or equivalent examination from any university recognized by the government of the purpose and must have basic knowledge of computer। तो दोस्तों आपको न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता है वो है दोस्तों ग्रेजुएशन, और ग्रेजुएशन के साथ है बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, मतलब आपको आरकेसीएल का कोर्स है वो किया हुआ होना चाहिए इसके अंतर्गत। ये आपको दो चीज़ चाहिए। फिर है शारीरिक उपयुक्तता, आवेदक को मानसिक एवं शारीरिक रूप से स्वस्थ होना चाहिए, उनमें किसी प्रकार का ऐसा कोई मानसिक या शारीरिक नुक्स नहीं होना चाहिए जिससे सेवा के सदस्य के रूप में उसके कर्तव्यों का दक्षतापूर्वक पालन करने में बाधा आने की संभावना हो। तो दोस्तों ये फिर राष्ट्रीयता ये हो गई सब। अब बात करते हैं दोस्तों एज की, तो आपकी 18 ईयर कम से कम एज होनी चाहिए। ये देखिए दोस्तों आपको दिख रहा होगा 18 ईयर कम से कम और 40 ईयर्स ज़्यादा से ज़्यादा, इसके बीच आपकी आयु होनी चाहिए। फिर जो रिजर्वेशन मिलता है कास्ट वाइज वो आप देख सकते हैं कि एनसीसी में क्या है और एक्स सर्विसमैन में क्या है, विडो में क्या है, डिवोर्स में क्या है और ओबीसी एमबीसी सब में अपने अपना जो आप देख सकते हैं आपके सामने है, यूज करके भी आप पढ़ सकते हैं। फिर बात करते हैं दोस्तों परीक्षा शुल्क की। तो परीक्षा शुल्क में दोस्तों सामान्य वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग और अन्य राज्य के आवेदक सबको दोस्तों फार्म फीस है वो पाँच सौ रुपये है। मतलब इसमें आ गया general category, E W S, O B C, M B C और अन्य राज्य के, राजस्थान के अलावा दूसरे राज्यों के लोग हैं जो फॉर्म अप्लाई करेंगे वो उनका पाँच सौ रुपये लगेगा। और एस सी और एस टी और दिव्यांगजन इन सब का है साढ़े तीन सौ रुपये। ये हो गई दोस्तों बात। अब बात करते हैं आगे।
ये देखिए दोस्तों परीक्षा की स्कीम और पाठ्यक्रम। तो सेक्शन ए रिटन टेस्ट होगा, उसमें दोस्तों लास्ट टाइम हिंदी और इंग्लिश ही थी, लेकिन इस बार जनरल नॉलेज को भी शामिल किया गया है। तो ये देखिए दोस्तों आपके सामने, मतलब लास्ट टाइम सिर्फ हिंदी और इंग्लिश थी, इस बार जनरल नॉलेज को भी इन्होंने शामिल किया, क्योंकि आप सबको पता होगा कि लास्ट टाइम मेरिट है वो शायद 85% को भी क्रॉस कर चुकी थी, इसलिए इस बार जनरल नॉलेज आपको इसमें देखने को मिलेगा। पार्ट ए में हिंदी में 100 मैक्सिमम मार्क, मतलब 50 क्वेश्चन आएंगे, इंग्लिश के भी 50 क्वेश्चन आएंगे और जनरल नॉलेज के भी 50 क्वेश्चन आएंगे। और मिनिमम पासिंग मार्क्स भी इसमें दे रखे हैं, एस सी, एस टी और पी एच कैंडिडेट के लिए मिनिमम मार्क्स हैं वो 120 आने ही चाहिए 300 में से, और फॉर अदर कैंडिडेट के लिए 135 मार्क हैं। और ड्यूरेशन 2 घंटे का आपका पेपर होगा, मतलब 120 मिनट में आपको 150 परसेंट है वो करने हैं। उसके बाद करते हैं दोस्तों लिखित परीक्षा के आयोजन की तिथि। Each part shall have 50 multiple choice question bearing 2 marks for each question, मतलब हर पार्ट में से 50 क्वेश्चन आएंगे और एबीसीडी वाले आएंगे, मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे और 2 मार्क्स है, मतलब एक क्वेश्चन है वो 2 नंबर का होगा। Written test will be conducted through O M R answer sheet, मतलब ओ एम आर सीट में हमको भर के देनी है। फिर there is no negative marking. दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपको नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं देखने को मिलेगी। ये देखिए आपको किसी और से पूछने की बात मतलब ज़रूरत ही नहीं है इस वीडियो को देखने के बाद, नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होगी दोस्तों। Highcourt LDC भर्ती में नेगेटिव मार्किंग नहीं है, नो नेगेटिव मार्किंग है। फिर बात करते हैं दोस्तों syllabus की। ये देखिए आपके सामने आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। हिंदी में क्या है, संधि है, संधि के भेद, संधि विच्छेद, समास हो गया, उपसर्ग हो गया, प्रत्यय हो गया, पर्यायवाची हो गया, विलोम शब्द हो गया, अनेकार्थक शब्द हो गए, शब्द युग्म या संस्कृत शब्द हो गए, शब्द शुद्धि, वाक्य शुद्धि, वाच्य, वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द और मुहावरे और लोकोक्तियाँ। अब दोस्तों ये तो हो गया हिंदी का syllabus. अब ये हिंदी के syllabus में लगभग आपको कई टॉपिक तो इस चैनल पे भी मिलेंगे, जैसे मुहावरे और लोकोक्तियाँ, वाक्यांश के लिए एक शब्द है, मैं जल्दी वीडियो लेकर आऊँगा जिसमें सभी इंपॉर्टेंट होंगे। विलोम शब्द का वीडियो इस पे मिलेगा, पर्यायवाची शब्द का भी वीडियो इस पे मिलेगा। तो इस चैनल पे आपको लगभग 4 तो टॉपिक अभी आप क्लियर कर सकते हैं। इसके अलावा बात करूँ मैं उपसर्ग प्रत्यय की, ऐसी शानदार ट्रिक है जिसके माध्यम से आपको मात्र 15-20 मिनट में उपसर्ग और प्रत्यय में आप कभी कंफ्यूजन नहीं होगा। उसके अलावा शब्द, शब्द युग में जैसे तत्सम वो आते हैं शब्द में, तो वो सब आपको आएंगे तभी शब्द शुद्धि समझ में आएगी। तो उन सब का भी मैं आपको जल्दी एक वीडियो प्रोवाइड करूंगा जिससे आपको तत्सम तद्भव में कोई कन्फ्यूजन नहीं रहेगा। ये बात होगी दोस्तों हिंदी की। अब बात करते हैं इंग्लिश की। तो इंग्लिश में है दोस्तों इंप्रूवमेंट ऑफ सेंटेंस, टेंसेज या sequence of tenses, active voice और पैसिव वॉइस है, नरेशन है, डायरेक्ट मतलब डायरेक्ट और indirect speech, transformation of sentence, assertive to negative, interrogative और exclamatory to vice versa, use of article है दोस्तों, डिटरमिनर्स है और प्रीपोजिशन भी है। उसके अलावा correction of sentence including subject, verb agreement, degrees of adjectives, connective and word wrongly used, synonym और एंटोनियम भी है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी है, प्रीफिक्स और सुफिक्स भी है।
कन्फ्यूजल वर्ड्स भी है और इडम्स एंड फ्रेज है। तो दोस्तों बेसिकली मैं कहूँ तो इंग्लिश में लगभग इन्होंने सभी syllabus है वो समेट लिया है। यही syllabus हमको देखने को मिलता है लगभग सभी एग्जामों में, तो पूरी इंग्लिश है। फिर बात करते हैं दोस्तों जनरल नॉलेज की। तो जनरल नॉलेज में तीन टॉपिक हैं, करंट अफेयर है, ज्योग्राफी एंड नेचुरल रिसोर्सेज हैं और history and culture of Rajasthan है। मतलब राजस्थान का इन्होंने लगभग पूरा जीके है वो भी समेट लिया है अपने syllabus के अंदर। तो दोस्तों अब बात करूँ करंट अफेयर के लिए इस चैनल पे आपको मिलेगा कि हैंड राइटिंग नोट्स मिलेंगे आपको क्रोनोलॉजी के, और आप सबको पता है कि क्रोनोलॉजी से लगभग 99% है वो क्वेश्चन एग्जाम में आपको देखने को मिलता है। तो आप एक महीने का जीके आपको सिर्फ मात्र एक घंटे में इस चैनल पे मिलेगा, जिसमें से आपको 100% गारंटी के साथ मैं कह सकता हूँ कि आपको क्वेश्चन है वो एग्जाम में बाहर नहीं जाने वाला है। हिस्ट्री और ज्योग्राफी, कल्चर ऑफ राजस्थान, इन सब का दोस्तों आपको वीडियो तो नहीं मिलेगा, लेकिन जो एग्जामों में लास्ट ईयर के एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं वो इस चैनल पे आपको मिलेंगे, तो आपको प्रैक्टिस के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके अलावा दोस्तों आप सबको पता है कि हर एग्जाम में लगभग 25 से 30% क्वेश्चन तो रिपीट होते ही हैं, तो आपको वो भी क्वेश्चन कर लेंगे तो आपको लगभग 25-30% की तैयारी तो आराम से उस टी मतलब पेपर को सोल्व करने से ही हो जाएगी। अब बात करते हैं दोस्तों आगे, ये है दोस्तों सेक्शन बी है type writing test on computer. तो फिर ये बात हो गई दोस्तों कंप्यूटर टेस्ट की। इसमें स्पीड टेस्ट है हिंदी और इंग्लिश का अलग अलग है दोस्तों। हिंदी में पाँच मिनट ड्यूरेशन दोनों का पाँच पाँच मिनट रहेगा और मैक्सिमम मार्क्स हैं वो पच्चीस मार्क्स के दोस्तों आपकी होगी। हिंदी में पच्चीस मार्क्स और इंग्लिश का अलग है पच्चीस marks. S C S T और पी एस कैंडिडेट को मिनिमम है वो बीस मार्क्स लाने ही होंगे और अदर कैंडिडेट को बाईस पॉइंट पाँच मार्क्स लाने होंगे। फिर है पेपर सेकंड है एफिशिएंसी टेस्ट। इसमें दोस्तों ड्यूरेशन होगा दस मिनट का और मैक्सिमम मार्क्स होंगे पच्चीस, सॉरी दोस्तों पचास, मैक्सिमम मार्क होंगे पचास। ये देखिए दोस्तों आपके सामने ये रहा। कैंडिडेट के लिए मिनिमम मार्क हैं वो बीस हैं और अदर कैंडिडेट के लिए बाईस पॉइंट पाँच हैं। ये हो गई दोस्तों ये सब चीज़। अब इसमें आपको ये देखिए गति एवं दक्षता परीक्षा के आयोजन की विधि है वो क्या है ये आप देख सकते हैं, वीडियो को पॉज करके आप पढ़ भी सकते हैं, वरना वीडियो दोस्तों मैं पढ़ के सुनाऊंगा तो बहुत बड़ा हो जाएगा। तो ये ये दोस्तों आप सब पढ़ सकते हैं यहाँ पे। फिर दोस्तों ये आवेदन करने की तिथि है, ये पहले की थी, आप सबको पता है कि notification पहले आया था फिर पोस्टपोन्ड हो गया था कोरोना की वजह से। तो आवेदन करने की जो तिथि है वो मैंने आपको पहले ही बता दी कि नवंबर तक आप एक नवंबर तक एग्ज़ाम के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों आवेदन संबंधी महत्वपूर्ण निर्देश, ये सब आप पढ़ सकते हैं। और परीक्षा का स्थान सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि परीक्षा कहाँ होगी। तो दोस्तों इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि राजस्थान उच्च न्यायालय द्वारा लिखित परीक्षा राजस्थान के जिला मुख्यालयों पर आयोजित की जाएगी। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे राजस्थान के जिला मुख्यालयों पर आयोजित किए जाने की संभावना है और आवश्यकता होने पर उपखंड एवं तहसील मुख्यालयों पर भी आयोजित की जाएगी।
आवेदकों की संख्या को दृष्टिगत रखते हुए लिखित परीक्षा एक से अधिक पारियों में भी आयोजित की जा सकेगी। ये बात है दोस्तों की जैसे पटवारी की परीक्षा आप सबको पता है कि लगभग छः चरणों में हो रही है, उसी प्रकार अगर इसमें भी फार्म है वो ज़्यादा आएँगे तो आपकी भी मतलब एक से ज़्यादा चरणों में एग्ज़ाम है वो हो सकती है। और लेकिन फ़िलहाल ये है कि आपकी एग्ज़ाम जिला मुख्यालय पर भी होगी और उसके अलावा अगर फॉर्म और ज़्यादा आते हैं तो आपको तहसील मुख्यालय पर भी आपके सेंटर में वो देखने को मिलेंगे। तो आपको ज़्यादा दूर ट्रेवल करने की ज़रूरत नहीं होगी। इसलिए अगर आपने अभी तक फॉर्म अप्लाई नहीं किया है और अभी राजस्थान पुलिस, रीट, पटवारी या किसी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए अच्छा ऑप्शन है। कम से कम आपकी तैयारी वो बनी रहेगी एग्ज़ाम को देखते हुए, इसलिए आपको फॉर्म वो अप्लाई ज़रूर करना चाहिए। अब बात करते हैं दोस्तों, अन्य महत्वपूर्ण निर्देश हैं, इसमें कुछ खास नहीं है। अगर आप फिर भी पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप पढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों कि मेन जो फॉर्म है ये देखिए दोस्तों, तो इसमें अलग अलग दिया हुआ है कि राजस्थान उच्च न्यायालय में कनिष्ठ न्यायिक सहायक की रिक्तियों की संख्या व आरक्षण का विवरण। तो ये दोस्तों राजस्थान उच्च न्यायालय में है, तो जैसे आपको वरीयता फर्स्ट है वो यही मिलेगी अगर आपके ज़्यादा नंबर आएँगे। तो इसमें दोस्तों पद देख सकते हैं, टोटल वैकेंसी ये रही आपके सामने। ये देखिए दोस्तों दो सौ अड़सठ तो टोटल वैकेंसी है, उसमें से जनरल की सत्तर हैं, सत्तर में आप फीमेल की बीस हैं, विडो की सात हैं, डिवोर्स की दो हैं और ई डब्ल्यू एस आप देख सकते हैं उन्नीस पाँच दो जीरो टोटल पोस्टें हो जाएँगी छब्बीस और जनरल की हैं टोटल पोस्टें नाइन्टी नाइन। फिर आती है दोस्तों एस सी, एस सी में बयालीस पोस्टें हैं, एस टी में आती हैं दोस्तों बत्तीस, ओ बी सी में आती है छप्पन और उसके बाद दोस्तों इसी प्रकार एम बी सी में तेरह है, हॉरिजेंटल रिजर्वेशन आ गया है दोस्तों। ये देखिए मैं आपको इधर करके दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं पी एच में कितनी है और B L V, D H V, इसमें एल डी सब में कितनी कितनी सीटें हैं, ये आप सब देख सकते हैं। उसके बाद है दोस्तों राजस्थान न्यायिक अकादमी लिपिक लिपिक ग्रेड सेकंड की रिक्तियों की संख्या व आरक्षण का नियम। तो दोस्तों इसमें सिर्फ आठ वैकेंसी हैं और आप अपनी कास्ट के अनुसार देख सकते हैं कि इसमें क्या है, ये देखिए पूरा दिखा दिया मैंने। अब बात करते हैं दोस्तों राजस्थान राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण में कनिष्ठ सहायक की रिक्तियों की संख्या व आरक्षण का विवरण। तो इसमें दोस्तों अठारह वैकेंसीज हैं टोटल, जनरल ई डब्ल्यू एस सब में आप देख सकते हैं कि कितनी कितनी है। उसके अलावा दोस्तों ये है देख आपके जिला न्यायालयों में लिपिक ग्रेड सेकंड की रिक्तियों की संख्या और आरक्षण का विवरण। तो आप सबको पता है कि मैंने ऊपर बताया था कि आपको सबको पाँच जिलों का चयन करना है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि आपके ज़िले में कितनी मतलब पोस्टें हैं या फिर दूसरे ज़िले में जिसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं, ये सब देख सकते हैं। तो दोस्तों इसमें शायद सबसे ज़्यादा वैकेंसी है वो अलवर में है, शायद मेरे को दिख रहा है कि एट्टी सेवन वैकेंसी सबसे ज़्यादा अलवर में ही है। ये देखिए दोस्तों, ये रही अलवर में एट्टी सेवन पोस्टें हैं। फिर आती है अजमेर में छिहत्तर हैं, फिर इक्यावन बालोतरा अलग है दोस्तों, बालोतरा में इक्यावन। ये आप सब देख सकते हैं किस पर क्या है, कौन सी सीटें आपको क्या चूज करना है, आप ये देख सकते हैं। सीकर में अड़तालीस है, झुंझुनू में झुंझुनू में ये देखिए दोस्तों उन्नीस हैं, झालावाड़ में सत्ताईस हैं, ये सब जयपुर डिस्ट्रिक्ट में तिरसठ और जयपुर मेट्रो में दस है। सब आपके सामने है, सब मैंने दिखा दिया है। वीडियो को चूज करके आप अपने जिलों का चयन कर सकते हैं कि इस प्रकार हमको मतलब पाँच जिले हैं वो चूज करने हैं। ये है दोस्तों जिला न्यायालयों में लिपिक ग्रेड सेकंड की रिक्तियों की संख्या और आरक्षण का विवरण, जिला न्याय क्षेत्र वार एवं वर्गवार। ये दोस्तों टीएसपी एरिया है, आबू रोड ब्लॉक सिरोही, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा और डूंगरपुर सबका भी इसमें दिया हुआ है आपके मतलब कितनी पोस्टें हैं सब आप देख सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों ये संलग्न शिक्षक गैर अनुसूचित क्षेत्र का है, जिला विधिक सेवा प्राधिकरणों, स्थायी लोक अदालतों एवं तालुका विधिक सेवा समिति सहित में कनिष्ठ सहायकों की रिक्तियों की संख्या और आरक्षण का विवरण। तो ये देखिए दोस्तों, आप सब देख सकते हैं आपके सामने, आप अपने डिस्ट्रिक्ट के हिसाब से कितनी पोस्टें हैं ये सब। ये देखिए मैंने एक स्क्रीन पे इसको ला दिया, आप स्क्रीन शॉट ले लें और आराम से देख लें या फिर वीडियो को प्यूज करके भी आप देख लें। ये दोस्तों दोस्तों टीएसपी एरिया का है, टीएसपी एरिया में आप देख सकते हैं। और ये इसमें जो शॉर्ट फॉर्म है ना काम में ली हुई है, उसकी फुल फॉर्म यहाँ पे दी हुई है कि ईडब्ल्यूएस क्या है, ओएसपी क्या है, ईएस क्या है, ये सब भी आप देख सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, आज का हमारा वीडियो अब कंप्लीट हो चुका है, पूरी notification मैंने आपको दिखा दी है। अगर फिर भी आपके मन में कोई सवाल रहता है तो आप बेझिझक कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका यथाशीघ्र आपको जवाब देने की कोशिश करूंगा। लेकिन मेरी राय यही है कि आपको अगर आपने अभी तक फॉर्म अप्लाई नहीं किया तो आप ज़रूर करें, क्योंकि आप सबको पता है कि आप राजस्थान पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो उसके बाद इसकी एग्ज़ाम होगी, आपकी तैयारी अभी चल रही है तो इसकी तैयारी और ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। इसके अलावा पटवारी की एग्ज़ाम में भी लगभग यही syllabus है, रिट में भी जिसकी एसएसटी है उसमें यही syllabus रहने वाला है। उसमें आप इंग्लिश की जगह अगर संस्कृत ले रहे हो तो आपको इंग्लिश और पढ़नी पड़ेगी, जो रिट के बाद आप आसानी से हैं वो पढ़ सकते हैं, क्योंकि इसकी एग्ज़ाम में मार्च अप्रैल से पहले होने वाली नहीं है। तो ये है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। वीडियो में इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।